मैं शिखा श्रीवास्तव, मेरे चैनल Tips Theatre में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज फिर आपके लिए बिल्कुल नया वीडियो लेकर आई हूँ। तो चलिए देखते हैं उस वीडियो को।
मिर्च के पौधे की ऐसे करें देखभाल और पाएँ ढेर सारी मिर्च। तो दोस्तों, आज मैं बताऊंगी आपके मिर्च के पौधे में ढेर सारी मिर्च आप किस तरह से उगा सकते हैं। मेरे घर का आप ये मिर्च का पौधा देख रहे हैं, बहुत ही हरा भरा है और ढेर सारी इसमें हरी मिर्च लगी हैं। हरी मिर्च को जब हम बहुत दिन तक नहीं तोड़ते हैं तो अपने आप ही वह लाल हो जाती है और हम लोग इस पेड़ से एक दिन में कम से कम आठ से दस हरी मिर्च ज़रूर तोड़ते हैं। घर पर उगी हुई मिर्च की तो बात ही अलग है दोस्तों, ताज़ी ताज़ी मिर्च की तो, मिर्च का तो स्वाद ही अलग होता है। साथ ही मिर्च की क्वालिटी भी आप देख सकते हैं, इतनी अच्छी क्वालिटी की है। तो आज मैं बताऊंगी मिर्च के पौधे की हमें देखभाल किस तरह से करना है। वैसे तो मिर्च का पौधा आप किसी भी मौसम में लगा सकते हैं, पर जब बहुत ज़्यादा ठंड पड़ती, खासकर दिसंबर के महीने में, तब मिर्च के पौधे की ग्रोथ रुक जाती है। और बारिश के मौसम में दोस्तों इसकी ज़्यादा केयर करनी पड़ती है, क्योंकि बारिश के मौसम में पौधों में बहुत ही जल्दी बीमारी लगने का डर रहता है। तो इस समय हमें इस पौधे की बहुत ज़्यादा केयर करनी पड़ती है। और मिर्च के पौधे का जो सबसे कॉमन रोग है या सबसे ज़्यादा जानलेवा बीमारी है दोस्तों, वह है लीफ कर्ल, या आप कह सकते हैं इसकी पत्तियां थोड़ी-थोड़ी सी अंदर की तरफ मुड़ने लगती हैं और इस रोग को बोलते हैं मुरोड़िया रोग, या फिर बहुत सी जगह पर इसे सिकुड़ी रोग भी कहा जाता है। तो पत्तियां मुड़ने लगती हैं। तो इसके लिए आपको नीम ऑयल का स्प्रे करना है। समय-समय पर सप्ताह में दो से तीन बार भी आप स्प्रे कर सकते हैं, जब तक कि आपकी पत्तियां ठीक ना हो जाएं। साथ ही मिर्च के पौधे की मिट्टी की गुड़ाई ज़रूर करें। आप देख रहे हैं मैं एक इंच से ज़्यादा गहरी गुड़ाई नहीं कर रही हूँ, क्योंकि ज़्यादा गहरी गुड़ाई नहीं करना है। मिर्च के पौधे की जो जड़ें होती हैं वो ऊपर ऊपर होती हैं और अगर हम गहरी गुड़ाई करते हैं तो फिर इसकी जो जड़ है वो डैमेज हो जाती हैं। तो जितनी अच्छी हम गुड़ाई करते हैं दोस्तों, उतनी ही तेज़ी से ये पौधे की ग्रोथ होती है। आज यहाँ पर मैंने इस पौधे को फर्टिलाइज़र देने के लिए Sarso Khali का इस्तेमाल किया है। Sarso Khali, जिसे कि हम Mustard Cake भी कहते हैं, इस तरह से टुकड़ों में भी आता है और साथ ही साथ इसका पाउडर भी आता है। आप चाहें तो पाउडर के रूप में भी ले सकते हैं या मेरे जैसा इस तरह से जैसे मैंने टुकड़ों में लिया है, ऐसे भी आप इसके केक फॉर्म में भी इसे ले सकते हैं। बहुत ही आसानी से मिल जाएगी। इसके अलावा यदि आप इसे परचेस करना चाहते हैं तो ऑनलाइन परचेस कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं इसके परचेस की लिंक शेयर कर दूंगी। तो सबसे बढ़िया फर्टिलाइज़र है दोस्तों, पौधों की ग्रोथ बहुत ही फास्ट होती है।
आप ये ना सोचें कि ये सिर्फ हरी मिर्च के लिए है सरसों की खली, आप किसी भी पौधों में सरसों की खली फर्टिलाइज़र को दे सकते हैं, चाहे वो फूलों का हो, चाहे फलों का हो, चाहे सब्जियों का हो। और आपको ऐसा लग रहा होगा अगर इसे पानी में भिगाना है, पाँच से छः घंटे लगेंगे, तो आप इसका पाउडर ले लें। और इस तरह से अगर ले रहे हैं दोस्तों तो आप चाहें तो इसे ग्राइंडिंग जार में डालकर इसे क्रश कर लें, इसका पाउडर बना लें, तो ये बहुत जल्दी पानी में भीग जाएगी। तो मैंने तो यहाँ पर पानी डाल दिया है दोस्तों, और पानी डालकर इसे कम से कम आप पाँच छः घंटे रख दें ताकि अच्छी तरह से पानी में डिज़ोल्व हो जाए। और बहुत ही बढ़िया फर्टिलाइज़र है दोस्तों, इतने इसमें ढेर सारे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो हमारे पौधों की ग्रोथ के लिए बहुत ही ज़्यादा आवश्यक हैं। तो सरसों की खली, ये जो Mustard Cake है, इसे पानी में सोक करने मैंने रख दिया दोस्तों। अब मैं आपको बताती हूँ दोस्तों, जो इसके लीफ कर्ल का जब रोग पौधों में लग जाता है तब आपको जो नीम ऑयल स्प्रे करना, पूरे पौधों में स्प्रे करें दोस्तों, नहीं तो क्या होता है पौधों की पत्तियाँ मुड़ने लगती हैं, पत, नई नई पत्तियाँ आना भी बंद हो जाती हैं और साथ ही साथ फल भी नहीं लगते। अगर मिर्ची लगेगी भी दोस्तों तो थोड़ी सी टेढ़ी मेढ़ी लगेगी या छोटे साइज़ की लगेगी, फूल टूट कर समय से पहले गिर जाएंगे। तो समय समय पर मिर्च के पौधे की पिंचिंग भी ज़रूर करें। आप देख रहे हैं मैं कैंची की सहायता से इसका सभी जो शाखाएं हैं इसके ऊपर के हिस्से को काट रही हूँ। काटते समय हमें कई बार बहुत ख़राब लगता है कि अरे ये तो फूल थे, इसमें कलियां लगी थी, परंतु आपको सभी शाखाओं के ऊपर ऊपर के हिस्से की पिंचिंग ज़रूर करना है, कटिंग ज़रूर करना है। जिस जगह से मैं कट कर रही हूँ आप देख सकते हैं ध्यान से, उस जगह से कुछ दिनों के बाद दो शाखाएं निकलेंगी और उन दो शाखाओं से फिर से दो ब्रांचेस निकलेंगी और इस तरह से हमारा पौधा बुशी होगा। इसलिए पौधों की पिंचिंग करना बहुत ज़रूरी है, कटिंग करना बहुत ज़रूरी है। तो मैंने चारों तरफ से मिर्च के पौधे की ऊपर ऊपर से कटिंग कर दी है। तो अगर पौधा लगाया है दोस्तों तो उसकी देखभाल तो हमें करना ही पड़ता है, बीमारियों से भी बचाना पड़ता है। खासकर बारिश के मौसम में लीफ कर्ल का जो रोग है वो बहुत तेज़ी से पौधों में लग जाता है। लीफ कर्ल रोग के लिए दोस्तों आप चाहें तो जो मट्ठा होता है ना, बटर मिल्क जिसे बोलते हैं मट्ठा, आप चाहें तो मट्ठा भी इस पौधे में डाल सकते हैं, इसकी मिट्टी में, उससे भी लीफ कर्ल रोग बहुत हद तक दूर हो जाता है। आठ से दस दाने मैंने यहाँ पर डीएपी के लिए हैं दोस्तों, उसे मैंने मिट्टी में डाल दिया है। इससे भी हमारे पौधों की ग्रोथ बहुत ही फास्ट होती है। जब भी कोई खाद डालें, खाद डालने के बाद आप हल्की सी इसकी गुड़ाई ज़रूर करें। गुड़ाई करने से जो भी हमने खाद डाली है वो पौधों की जड़ों तक के पहुंच जाती है और उसका असर हमें तुरंत ही पौधों पर दिखाई देने लगता है। हमारे पौधों की ग्रोथ अच्छी फास्ट होने लग जाती है।
तो इस तरह से यदि आप भी देखभाल करेंगे तो आपका भी मिर्च का पौधा बिल्कुल हरा भरा रहेगा, फूल टूट कर नहीं गिरेंगे और सभी फूलों से ढेर सारी मिर्ची बनेगी, मिर्ची के फल लगेंगे। और मिर्च के पौधे को आप डायरेक्ट सनलाइट में रख सकते हैं। इसको सनलाइट बहुत ही पसंद होती है। जितनी अच्छी धूप में रखते हैं ये पौधा, उतना बढ़िया ये पनपता है, उतना ही तेज़ी से इसकी ग्रोथ होती है। बस आप इसमें पानी ज़्यादा ना डालें, पाँच से छः दिन में एक बार पानी डालें, डायरेक्ट सनलाइट में रखें। समय समय पर कोई भी खाद डालें जो भी आपके पास है, जैसे मैंने आज Sarso Khali डालकर दिखाया, आप चाहें तो Neem Khali, Vermicompost डाल सकते हैं, परंतु खाद ज़रूर डालें। अब आप देख सकते हैं जो Sarso Khali थी उसका मैंने ऊपर ऊपर का पानी ही इसमें डाल रही हूँ। अभी इसका बहुत ज़्यादा गाढ़ा थिक पेस्ट जो है वो बोल में है, उसे अभी मैं और डाइल्यूट करके बाकी के पौधों में भी डालूंगी। बस इससे ज़्यादा हमें इसमें डालने की ज़रूरत नहीं है। और बाकी का आप सभी पौधों में डालें, किसी भी पौधों में जो भी आपने लगाए हैं उसमें भी आप डाल सकते हैं। और हल्की सी इसकी गुड़ाई कर देंगे। तो बढ़िया इस गमले को मैंने बिल्कुल धूप में रखा है दोस्तों, और बिल्कुल भी पाँच से छः दिन के पहले पानी नहीं देती हूँ। जब मुझे इसकी मिट्टी बहुत ज़्यादा सूखी लगती है, बिल्कुल भुरभुरी सी मिट्टी हो जाती है, तभी आप इसमें पानी दें, तो ही हमारे मिर्च के पौधे के फूल टूट कर नहीं गिरेंगे और मिर्च के पौधे में रोग लगने नहीं पाएगा। इसके अलावा आप चाहें तो कभी-कभी मिर्च के पौधे में Epsom Salt भी डाल सकते हैं। Epsom Salt भी पौधों की मैग्नीशियम की आवश्यकता की पूर्ति करता है और पौधों की जो पत्तियां पीली पड़ने लगती हैं या छोटे-छोटे साइज़ की होती हैं, टूट कर गिर जाती हैं, उससे भी बचने के लिए आप Epsom Salt भी पौधों पर स्प्रे कर सकते हैं। एक चम्मच Epsom Salt को एक लीटर पानी में लें, खूब अच्छे से अपने पौधे को उससे नहला दें। उससे भी पौधों को की मैग्नीशियम की ज़रूरत पूरी होती है और पत्तियों का पीलापन और सड़ना रुक जाता है। ये देखिए अभी मैंने आपको मिर्च काट कर दिखाई। इसी तरह से हम लोग आठ से दस मिर्ची काट लेते हैं जब ज़रूरत होती है तो। तो आप भी इस तरह से अपने घर पर मिर्च का पौधा लगाएं, उसकी केयर करें और घर पर पाएँ ढेर सारी ऑर्गेनिक मिर्चियाँ।
तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो आपको करना है लाइक, साथ ही साथ मेरे चैनल Tips Theatre को यदि सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही कमेंट करके जरूर बताएं कि वीडियो कैसा लगा।